दोस्तों, tokyo olympics में भारत के लिए एथलीट में पहली बार गोल्ड मेडल जीतकर neeraj chopra ने इतिहास रच दिया है। भारत देश जिस एथलीट मेडल के लिए 121 साल से सपने देख रहा था, उसे neeraj chopra ने javelin में neeraj chopra के हरियाणा से लेकर tokyo olympics तक के सफर के बारे में। दोस्तों, 24 दिसंबर 1997 में हरियाणा राज्य के पानीपत शहर के एक गांव खांडरा में नीरज का जन्म हुआ था। नीरज ने अपनी प्रारंभिक पढ़ाई पानीपत से ही की थी। अपनी प्रारंभिक पढ़ाई को पूरा करने के बाद वे चंडीगढ़ चले गए, जहां उन्होंने एक बीबीए कॉलेज ज्वाइन किया और वहीं से उन्होंने ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की थी। दोस्तों, आपको बता दें कि नीरज अपने बचपन में काफी मोटे थे, जिसके कारण गांव के दूसरे बच्चे उनका मजाक बनाया करते थे। इसीलिए उनके चाचा उन्हें 13 साल की उम्र से दौड़ लगाने के लिए स्टेडियम ले जाने लगे, लेकिन इसके बाद भी उनका मन दौड़ में नहीं लगता था। स्टेडियम जाने के दौरान उन्होंने वहां पर दूसरे खिलाड़ियों को भाला फेंकते देखा तो इसमें वो भी उतर गए। वहां से उन्होंने जो भाला फेंकना शुरू किया वह अब कई मेडल अपने नाम किए। नीरज ने 2016 में पोलैंड में हुए IAAF world under 20 championship में 86.48 मीटर दूर भाला फेंक कर गोल्ड जीता था, जिससे खुश होकर आर्मी ने उन्हें राजपुताना रेजिमेंट में बतौर Junior Commissioned Officer के तौर पर नायब सूबेदार के पद पर नियुक्त किया। आर्मी में खिलाड़ियों को ऑफिसर के तौर पर कम ही नियुक्ति मिलती है, लेकिन नीरज को उनके प्रतिभा के कारण डायरेक्ट ऑफिसर बना दिया गया था। हालांकि जॉब पाने के बाद भी नीरज ने अपने प्रैक्टिस नहीं छोड़ी और आगे चलते 2018 में इंडोनेशिया के जकार्ता में हुए एशियन गेम्स में उन्होंने गोल्ड मेडल जीता। नीरज पहले भारतीय हैं जिन्होंने एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल जीता था। लेकिन दोस्तों, 2018 में एशियन गेम्स और कॉमनवेल्थ गेम्स के शानदार प्रदर्शन के बाद नीरज कंधे की चोट का शिकार हो गए, जिसकी वजह से वे काफी वक्त तक खेल से दूर रहे। लेकिन मार्च 2021 में पटियाला में हुए इंडियन ग्रैंड प्रिक्स में अपना ही रिकॉर्ड तोड़ते हुए उन्होंने नेशनल रिकॉर्ड बनाकर शानदार वापसी की और olympics में javelin throw में गोल्ड मेडल जीतकर भारत का नाम रोशन कर दिया। गाइस, अपना अमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसी और वीडियोस को देखने के लिए InstaGyan को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं।